शालोम आलेकिम मसी में भायो बहनों को प्रभू येश्यु में शान्ती हो आज का हमारा वचन है कलोशियो की पत्री उसका तीसरा पाग और तीसरी आयत क्योंकि तुम तुम मर गए और तुमारा जीवन मसी के साथ परमेश्वर में चिपा हुआ है इसके साथ हम पहला वचन भी पढ़ ले अदर जब तुम मसी के साथ जिलाए गए तुस्वर्ग ये वस्तो की खोज में रहो जहां मसी विद्यमान है और परमेश्वर के दाही ने और बैठा है और हमारा जो जीवन है वो प्रभू येश्यु में चिपाया हुआ वचन की स्टडी करें वचन की गहराईयों में जाएं और जहां भी मिटिंग होती है सब जगे दोड़ के जाना है जहां कोई प्रिचर आता है उसको सुनना है हम कई कोशिशे करते हैं हम खुद को और आगे लाए खुद को और बढ़ाए हमारे ग्यान को बढ़ाए और प्रभु को और जाने पर कहीं न कहीं हम ये कोशिश करते हैं कि हम पाप के उपर जीत पाएं हम और अच्छा जीवन जीए हम थोड़ा प्रभु में जीवन जीए हम प्रभु के लिए थोड़ा बहतर जीवन जीए यह हमारी कोशिशे रहती है क्योंकि इतना सब कुछ करने के बाद भी और बहुत बाइबल पढ़ने के बाद और प्रभू के वच्छन को समझने के बाद भी कहीं न कहीं हम पाप से हार जाते हैं कहीं न कहीं बड़ी मुश्किल होती है जीवन में कहीना कहीं लगता है कि शैतान बड़ा हो गया है और हम छोटे हो रहे हैं बार-बार हार जाते हैं विज़ेई जीवन नहीं मिल पाता हार का जीवन जी रहे है इसलिए हम अपने आपको शुद करने के लिए और अपने आपको और काबिल बनाने के लिए वचन को पढ़ते हैं, वचन की स्टडी करते हैं पर प्रभु का वचन यहां क्या कहता है? जीवन कहां है? जीवन प्रभु येशु के अंदर छिपाया गया है जितनी भी हम कोशिश करते हैं, वो सारी ही हमारी कोशिश से है अगर इसमें प्रभु येशु का साथ मिल जाए प्रभु अपनी तरब से आपको जीवन दे, तो कितना बढ़िया हो जाएगा? वचन कहता है, अपने आपको प्रभु येशु में छिपा लो खुद को प्रभु के अंदर छिपा देना है तो फिर बाहर क्या दिखेगा? केवल प्रभु येशु दिखेगा हमारे बाहर केवल प्रभु येशु दिखेगा, सबको प्रभु येशु दिखेगा केवल हम कहीं नहीं दिखेंगे हमारे study में, हमारी job में, हमारी business में, हमारे relationship में हमारी आसपास की लोगों से हम जैसे मिलते है सब में क्या हम अपने आपको दिखाते हैं या प्रभु येशु को दिखा रहे हैं क्योंकि प्रभु ने आपको पसंद कर लिया है अपनी महिमा के लिए तो महिमा, हमेशा प्रभु की करनी है, हमारे जीवन से केवल वोही दिखना चाहिए प्रभु का दास केता है, मैं कटता जाओ, तुम बढ़ते जाओ पर यहाँ पर वचन केता है, के तुम चिप जाओ प्रभु के अंदर कि वो प्रभु दिखना चाहिए आप बिल्कुल नहीं तो जो भी कठनाई होगी जो भी होगा वो प्रभु सॉल करेंगे आपको कोई अफोर्ट नहीं लगाना पड़ेगा आप विजय का जीवन जी पाएंगे मसी ने विजय का जीवन जी आता तो आए हम भी विजय का जीवन जी सकते हैं संडे हफ़ते का पहला दिन होता ही वर्षिप के लिए कि जब हम वर्षिप करते हैं प्रभु को हम उचा उठाते हैं प्रभु को महिमा देते हैं, कुछ मांगते नहीं हैं, कोई डिमांड नहीं करते हैं, किसी तरह की हम प्रभु से आस नहीं करते हैं, पर हम केवल प्रभु को धन्यवाद करते हैं, प्रभु के स्तूती करते हैं, प्रभु का वजन करते हैं, और केवल सारा महिमा और सारी बाते हम प्रभू के लिए करते है जब हम वर्शिप में होते हैं तो वो बात प्रभू हमें इतनी गहराई से बरता है कि हमारा जीवन उससे चेंज होता रहता है जितना हम प्रभू को उठाते हैं जितना हम प्रभू को महिमा देते हमारी सारी बातों में सारी बातों में क्योंके जीवन हमारा रोकी अंदर छिप गया है तो हमारी सारी बातों में जब हम प्रभु को उठाते हैं तो प्रभु अपनी महिमा हमें देता है कई बार प्रभु को ये सब कुछ करने के लिए बड़ी कठनाईदे भी देनी पड़ती है और हम में से कुछ तो बहुत, बहुत मजबूत है कि तूटना जानते ही नहीं है, कई बार ये होता है कि प्रभू में तोड़ता है, तोड़ता है और हमारी सारी चीजों में हम फेलियर हो जाते हैं, हमारी फैमिली में हम जगडे करते रहते हैं, किसी से हमारी अच्छी बनती ह है सारे relation में बस तूटा फूटा लगता है जौब में अच्छा नहीं लगता है बड़ा ही ठीक से हम कर नहीं पाते है अच्छी मांक्स नहीं लाया प्लाएं अधिक फैमिली में क्राइसिस चलते हैं पैसे नहीं होते हैं एक मोमेंट यसा आता है जब हमें उसको सौब देते हैं, हम कोई अफोर्ड नहीं लगाते हैं, सारे अफोर्ड हम प्रभु को बोलते हैं, कि ये जंग तुमारी है, प्रभु आप लड़ो, और जब हम प्रभु को उठाते हैं, हम जब सारी महिमा प्रभु को देते हैं, तब हमें वो ऐसे बढ़ता है, ऐसे पालिया है हुई हमारा सब कुछ है हम किसी और पर डिपेंडेंट नहीं है केवल प्रभु येश्यू पर डिपेंडेंट है जितने भी प्रभु की दास्त है सब भी को बहुत परिशानी बहुत कठनाई से घुजरना पड़ा तब वो यह सिक्रेट जान पाए कि प्रभु में ह अपना सब कुछ हमारा प्राव्ड हमारा घ्यान हमारी सेवाय हमारी संगती हमारे मित्र हमारे साड़े रिलेशन्शिफ प्रभु को सौप देने पिर प्रभु को जो अच्छा लगेगा वो हमें वापस दे दे गे जिससे प्रभू की महिमा हो पाएगी ऐसे हमारे पास रहेगा बाकी सब चला जाएगा जो शैतान जिससे हमें भर्माता रहता है शैतान जिससे हमें वापस खीच लेता है अपनी तरफ ऐसे कही बाते होती है हमारे में जो हम समझ नहीं पाते हैं ये शैतान इस बात से हमें खीच रहा है बहुत सारे टेलेविजन शोज होते हैं बहुत सारी असी बाते होती हैं जो हमारा समय ले लेती है हम कई बार ये बिसाइट किया होता है कि हाँ ये दस मेंट हम प्रभु येश्व को ही देंगे प्रभु के चरणों में बैठेंगे हम हमारा समय का दस्वा भाग प्रभु को हम देंगे पर नहीं होता है हमारी कितनी अच्छी अच्छी बाते ऐसी होती है कि जो हमारा समय ले लेती है उसी में रह जाते प्रभू साइड हो जाता है और हम ही आगे निकल लेते हैं आए प्रात्ना करें एह हमारे परमेश्वर हमको सिखा कि हम आप में कैसे चीप जाए हमें अभी भी अगर कठनाई है तो हमें तोड़ो और नमर करके आपकी महिमा से पर दो जिससे की हम में हम ना दिखे पर प्रभू येश्व के वल आप दिखो प्रभू येश्व किनाप से आमें